नमस्कार, आज हम घटक संच कसौटी दूसरी जो कक्षा नौवीं का पेपर है, आपने ज़रूर पढ़ाई की होगी तो मैं आपके लिए यहाँ पे प्रैक्टिस पेपर दे रही हूँ। ये बीस अंक के लिए पेपर है, समय इसके लिए एक घंटा। तो आप अच्छे से पेपर देख लीजिएगा और उसके अनुसार आप question paper और उसके आंसर लिखने का प्रयास कीजिए। अगर आपको कुछ क्वेश्चंस के उत्तर नहीं मिल रहे तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, सो हम आपको उसके आंसर दे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको निम्नलिखित पद्यांश दिया हुआ था, उसके आधार पर यह प्रश्न है। यहाँ पे भगवत गीता के बारे में अपने विचार लिखिए, तो दो मार्क के लिए इसे प्रश्न छोड़ने नहीं है। यहाँ पे आपको क्या लगता है आप यहाँ पे लिखना ही कंपलसरी है। और विभाग दो है वो है पद्य के लिए, तो यहाँ पे कुछ पंक्ति आपको दी है, उसके अनुसार आपको प्रश्न या उत्तर लिखने हैं। कौवा और कोकिल में समानता अंतर के लिए आपको समानता अंतर और कवि की दृष्टि से यहाँ पे लिखना है दो गुण। उपर्युक्त कुंडली का भावार्थ पच्चीस से तीस शब्दों में लिखना है। और या आखिरी में है विभाग तीन जो है पूरक पठन के लिए, यहाँ पे आपको एक गद्यांश दिया हुआ है, चार अंक के लिए ये प्रश्न है। तो ये गद्यांश अच्छे से पढ़ लीजिए, इसके आधार पर ये प्रश्न है। आकृति आपको पूरी करनी है, इसके लिए दो अंक है। और पालतू प्राणियों के लिए आप क्या करते हैं विस्तार पूर्वक लिखिए, इसके लिए भी दो अंक है। भाषा अध्ययन में प्रश्न दिए गए हैं, अधोरेखित शब्द का भेद पहचान कर लिखना है। और दूसरा प्रश्न है निम्नलिखित अधोरेखित संज्ञा का भेद पहचान कर लिखिए, इसके लिए एक एक अंक है। तो यहाँ पे ये पेपर समाप्त होता है। अच्छे से प्रयास कीजिएगा। All the best.